स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में, जिसका नाम है SOL Solutions. मैं चंदन कुमार हाजिर हूँ आप सभी के सामने अपनी एक और नई वीडियो के साथ। सो गाइस, आज के इस नई वीडियो में हम बात करेंगे उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जो स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग के स्टूडेंट्स हैं, एनसी वेब के स्टूडेंट्स हैं या फिर दिल्ली यूनिवर्सिटी के रेगुलर कॉलेज के स्टूडेंट्स हैं और वो अपने एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं। उन सभी के पास में सिक्स्थ सेमेस्टर में बीए ऑनर्स political science का कोर्स है और वो वैश्वीकृत विश्व में भारत की विदेश नीति, यानी इंग्लिश में कहें तो india's foreign policy in globalizing world, अगर इस सब्जेक्ट को पढ़ रहे हैं तो आज की नई वीडियो उन सभी स्टूडेंट्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाली है। इसमें हम उन ऑल इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस की बात करेंगे जो आप सभी के एग्जाम में पूछे जाएँगे। इसके अंदर अब की बार हमने स्पेशली आप सभी के लिए हर एक क्वेश्चन का लगभग लगभग पीडीएफ में या तो रिटर्न या फिर टाइप्ड जो है आप सभी के लिए नोट्स भी साथ के साथ प्रिपेयर किया है और यहाँ पर हम इन सभी क्वेश्चनों को डिस्कस भी करेंगे। कुछ क्वेश्चंस ऐसे भी होंगे जो आप सभी के अलग होंगे, यानी इससे रिलेटेड नहीं होंगे, अलग होंगे, लेकिन वो भी आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, उनके बारे में भी चर्चा करेंगे। तो यहाँ पर ये आप सभी का पहले सिलेबस है, आप देख सकते हो ये छः यूनिट्स हैं आप सभी के सामने और इन छः यूनिट से ही आप सभी के एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। सबसे इंपॉर्टेंट यूनिट आप सभी के लिए जो है फर्स्ट यूनिट है, इससे इसके अंदर आप सभी के लिए कम से कम मिनिमम मेरे हिसाब से दो क्वेश्चन तो आपके यहाँ से पक्का बनेंगे ही बनेंगे, आप सभी को याद रखना है। और इसके बाद में हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली, पहली बात, पहला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर ही आ चुका है, भारत की विदेश नीति के विभिन्न सिद्धांतों को बताना है आपको। और दूसरी बात, आपको भारत की जो विदेश नीति है उसको प्रभावित करने वाले आपको कारण बताने हैं। तो भारत की विदेश नीति को प्रभावित करने वाले कौन-कौन से कारण हैं, पहली बात तो हम इसकी बात करेंगे। यहाँ पर एक एक करके सारे टॉपिक्स को आपको एक्सप्लेन किया जाएगा। जैसे ये क्वेश्चन आ गया सबसे पहले, फर्स्ट आपकी स्क्रीन पर यहाँ पर क्वेश्चन सिंपली आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, यहाँ पर आप देख सकते हैं भारत की विदेश नीति को प्रभावित करने वाले कारण। सबसे पहली बात तो विदेश नीति कहते किसको है, सबसे पहले हम ये जानेंगे। साथ ही साथ भारत की विदेश नीति किन परिस्थितियों में बनी हम इसको भी जानेंगे, यानी विदेश नीति का इतिहास भी जानेंगे और साथ ही साथ में हम ये जानेंगे कि क्या-क्या निर्धारण करने वाले कारण है। तो भारत की विदेश नीति के स्वरूप की बात करते हैं। सबसे पहले आप सभी को ध्यान, ध्यान रखना है, हर एक देश को क्या करना पड़ता है, अपने देश की विदेशी संबंध ऐसे देशों से बनाना पड़ता है जिससे उसका हमेशा हित हो। अगर कोई देश अपने देश के संबंध ऐसे देश से बनाएगा जो उसके बारे में बुरा सोचता है तो ऐसे देश का कभी भी विकास नहीं होगा। और साथ ही साथ में किसी भी देश की जो विदेश नीति है उस देश में दो लोगों की मुख्य भूमिका होती है, एक तो उसके विदेश सचिव और दूसरी बात जो उस देश का राष्ट्रीय अध्यक्ष होता है, इन दोनों की। तो हम बात यहाँ पर भारत के कॉन्सेप्ट में कर रहे हैं, तो आप सभी को ध्यान रखना है अन्य देशों की तरह जब भारत आज़ाद हुआ तो भारत ने भी क्या किया, अपनी आज़ादी के बाद में अपनी विदेश नीति बनाई।
और उस समय अगर हम बात करें तो भारत के जो पीएम, प्रधानमंत्री और विदेश मंत्री दोनों का जो पद है पंडित जवाहरलाल नेहरू जी यही संभाल रहे थे। और इन्होंने कुछ ऐसी बातें हमारे भारतीय विदेश नीति में शामिल की जिसमें राष्ट्रीय बातें थी और कुछ ऐसी बातें थी शामिल जिसमें अंतर्राष्ट्रीय बातें थी, और इन दोनों को मिलाकर भारत की विदेश नीति का जो स्वरूप है वो तैयार किया गया। आप सभी को याद रखना है। तो भारत की विदेश नीति को प्रभावित करने में आप सभी को ध्यान रखना है, राष्ट्रीय भी कारण है कुछ और कुछ कैसे अंतर्राष्ट्रीय कारण भी है। यानी राष्ट्रीय कारण का मतलब सिंपल सा ही है, कुछ आंतरिक परिस्थितियाँ हैं हमारे देश की जो हमारे देश की विदेश नीति को प्रभावित करती है। दूसरी कुछ अंतर्राष्ट्रीय परिस्थितियाँ हैं जो हमारी विदेश नीति को प्रभावित करती है। इसके अंदर ध्यान रखना आप सभी को, भारत जब आज़ाद हो ही रहा था उसी समय भारत ने ये घोषणा कर दी थी कि भैया हम अपनी स्वतंत्र विदेश नीति का जो है संचालन करेंगे। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हम किसी भी संस्था के द्वारा या किसी भी देश के दबाव में रहकर हम बिल्कुल भी नहीं रहना चाहेंगे। भारत अपनी स्वतंत्र विदेश नीति का संचालन करेगा। आप सभी को पता होना चाहिए, अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया कि स्वतंत्र भारत के एक तो प्रधानमंत्री और दूसरा आप सभी को ध्यान रखना है विदेश मंत्री, इन दोनों पदों को पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने संभाला और उन्होंने भारतीय विदेश नीति के अंदर या भारत की जो विदेश नीति है उसे बनाते समय तीन बातों पर जोर दिया था, ये आप सभी को याद रखना है। सबसे पहली बात क्या थी कि भाई भारत की विदेश नीति ऐसी हो जो भारत की स्वयं प्रभुत्ता को बनवाए रखेगी, यानी स्वयं प्रभु का मतलब होता है सोवरेनिटी, यानी भारत अपनी विदेश नीति का संचालन कुछ इस प्रकार से करेगा जिसमें वह अपने आत्मनिर्णय स्वयं ले सकता है। दूसरा पॉइंट आप सभी को याद रखना है कि विदेश नीति बनाते समय भारत अपनी क्षेत्रीय अखंडता को बनाए रखने के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा, यानी भारत के अंदर ऐसी कोई भी पॉलिसी नहीं बनाई जाएगी जो भारत, यानी आप सभी को पता है क्षेत्रीय अखंडता का मतलब होता है देश की जो है एकता की बात होती है यहाँ पर। जैसे भारत आज के ज़माने में, आज के समय की बात करें तो 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेशों से मिलकर बना है। तो भाई ये जो क्षेत्र भारत के साथ शामिल है, ऐसी पॉलिसी नहीं बनाएंगे कि हमारे जो क्षेत्र हैं वो आपस में विरोध करके देश से अलग होने की मांग करने लगें या अलग हो जाएं, तो हम ऐसी विदेश नीति का संचालन बिल्कुल भी नहीं करेंगे। और तीसरी बात आप सबको याद रखना है, तेज गति से विकास करना। आप सभी को याद रखना है, इसके अंदर एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि कोई भी देश अपनी विदेश नीति बनाते समय अपने राष्ट्रीय हितों को ध्यान रखता है, यानी अगर कोई भी देश अपने राष्ट्रीय हितों को भूलकर या राष्ट्रीय हितों का गलत अंदाज़ा लगाकर किसी देश से संबंध बनाता है, उदाहरण के तौर पर हमारे सामने दो ऑप्शन है और दोनों में से एक ऑप्शन ऐसा है जो हमारे लिए गलत साबित हो सकता है, तो अगर कोई देश जानबूझ के ऐसा गलत ऑप्शन चूज़ कर रहा है जो उसके लिए गलत हो सकता है, जो उसके राष्ट्रीय हित में नहीं है, तो ये यकीनन उस देश के लिए नुकसानदायक है और वो देश हमेशा अपना नुकसान ही करेगा। तो उसे अपने राष्ट्रीय हितों को ध्यान में रखना चाहिए। राष्ट्रीय हित को ध्यान में रखकर ही किसी भी देश के साथ अपने संबंध स्थापित करने चाहिए और ये विदेश नीति का एक महत्वपूर्ण रोल निभाता है। इसके अलावा भारत की जो विदेश नीति बनाते समय आप सभी को ध्यान रखना है, हमने अपने हितों को सबसे सामने रखा, क्योंकि किसी भी देश की राष्ट्रीय हित का अगर उसने गलत अंदाज़ा लगा लिया तो वो उस देश के लिए नेगेटिविटी उत्पन्न करता है। जैसे एक एग्जांपल देते हैं, जैसे वियतनाम का वॉर हुआ था, आपने कोल्ड वॉर के बारे में पढ़ा होगा। कोल्ड वॉर के अंदर, वियतनाम वॉर के अंदर भाई अमेरिका का कोई फ़ायदा नहीं था, लेकिन अमेरिका ने फिर भी उस वियतनाम वॉर के अंदर अपना हस्तक्षेप किया और उस हस्तक्षेप के कारण हम देखते हैं कि भारत की जो विदेश नीति है वो जो अमेरिका की विदेश नीति है वो ख़राब हो गई। अमेरिका के बहुत सारे सैनिक जो है उसमें मारे गए, अमेरिका को बहुत सारा धन जो है उसमें व्यर्थ में बर्बाद करने पड़ा। इसके अलावा ठीक इसी प्रकार से अफगानिस्तान संकट में भी अमेरिका को बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ। और यहाँ पर हम देखते हैं कि कोई भी देश अगर विदेश नीति का गलत अंदाज़ा लगा लेता है तो उसकी विदेश नीति खराब हो जाती है। राष्ट्रीय हित तो हमेशा आपके सर्वोपरि होते हैं। इसके अलावा अब आप बोलेंगे कि भाई विदेश नीति विदेश नीति जब से सुन तो रहे हैं, लेकिन विदेश नीति का मतलब क्या होता है? तो विदेश नीति का मतलब होता है कि कोई भी देश, आप देखेंगे सामान्य शब्दों में बताऊंगा आपको मैं कि जैसे कोई भी देश है वो चाहेगा कि मैं बिल्कुल अलग रहकर अपना विकास कर लूँ, तो ये ऐसा बिल्कुल भी नहीं हो सकता। कोई भी देश पूरी दुनिया से अलग थलग होकर पूरी तरीके से जो है आत्मनिर्भर नहीं हो सकता। इसे एक एग्जाम्पल मैं आपको देना चाहूँगा कि कोई भी देश माना कि अपने देश की जितनी भी ज़रूरत है वो उन सभी का जो वस्तु है वो खुद बनाता है, परंतु अगर जब तक वो देश बाहर की इनकम को अपने देश में नहीं लेकर आएगा तो जब तक उस देश का विकास नहीं होगा। तो ये हर एक देश के लिए ज़रूरी होता है कि वो किसी न किसी ऐसे देश के साथ संबंध बनाए जिससे उसका ना केवल उसका बल्कि सभी का विकास हो। तो यहाँ पर आप सभी को ध्यान रखना है कि हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या होगी कि कोई भी देश अलग थलग रहकर पूरी तरीके से क्या नहीं कर सकता, अपना आत्मनिर्भर नहीं हो सकता, विकास नहीं कर सकता। इसीलिए अपनी या तो उसको किसी वस्तु की ज़रूरत हो गई या फिर अपने जो निर्मित वस्तु है उनको बेचने के लिए उसे नए नए बाजार चाहिए होंगे। इसके लिए उसे किसी न किसी देश के साथ में संबंध बनाने की आवश्यकता पड़ती है। पारस्परिक आत्मनिर्भरता इस प्रकार से निकल के आती है और ऐसे एक देश दूसरे देश के नज़दीक जाता है, या तो वो अपने उत्पादित माल को बेचेगा उसको या फिर उससे रॉ मटेरियल खरीदेगा। इससे दोनों देशों के बीच में सहयोग होता है और इसे ही हम विदेश नीति कहते हैं। यानी दूसरे देशों के प्रति जब हम संबंध बनाते हैं और किस प्रकार की हम नीति नीतियों का अनुसरण करते हैं, यही क्या कहलाता है, विदेश नीति कहलाता है। यहाँ पर आप आसान शब्दों में देख सकते हैं, जब एक देश द्वारा सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक तथा वैचारिक संबंधों को परिपूर्ण करने के लिए किसी अन्य देशों के साथ संबंध बनाए जाते हैं तो वो क्या कहलाते हैं, विदेश नीति। यानी हो सकता है कि वो संबंध आप अपनी सामाजिक विकास के लिए, आर्थिक विकास के लिए, राजनीतिक विकास के लिए या वैचारिक विकास के लिए जब आप सीधी सी बात है, कोई भी देश दूसरे देश से संबंध क्यों बनाता है? जब उसमें कोई ना कोई फ़ायदा हो उसका, उसी देश से संबंध क्यों बनाए? क्योंकि उसका फ़ायदा है। अगर उससे उसका फ़ायदा होता है तो वो ज़रूर उस देश से संबंध स्थापित करता है। अब जैसे भारत की विदेश नीति के लिए कुछ आदर्श है और कुछ उद्देश्य है भारत के लिए। सबसे पहली बात तो भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद 51 है उसमें क्लियरली कहा गया है कि भाई भाई भारत सरकार जो है वो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शांति के लिए और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सुरक्षा को बढ़ावा देगी। और ऐसे में भारत सरकार या फिर जो भारत की जो भी गवर्नमेंट होगी वो क्या करेगी, न्यायपूर्ण देशों से संबंध बनाएगी। यानी ऐसे देश जो न्यायपूर्ण व्यवहार कर रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, जो अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का, संधियों का पालन कर रहे हैं, उन सभी देशों से संबंध बनाएगी। और भारत भी अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का और जो अंतर्राष्ट्रीय संधियां होंगी उन सभी को मानेगा। ये आप सभी को याद रखना है। भारत की विदेश नीति का जो मूल उद्देश्य जो है वो निम्नलिखित लिखा हुआ है नीचे, मतलब हमने बताया हुआ है। सबसे पहले अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के लिए भारत जितना संभव प्रयास कर सकता है उतना प्रयास करेगा। सबसे पहले विदेश नीति का हमारा उद्देश्य ये है। दूसरा ये अंतर्राष्ट्रीय जितने भी कानून है या फिर जितने भी देशों से संधियां हो रखी है उन सभी का भारत क्या करेगा, पालन करेगा। तीसरी बात है सभी राष्ट्रों का सम्मान पूर्वक वो क्या करेगा, उन देशों से संबंध बनाएगा। चौथी बात करें, जितने भी अंतर्राष्ट्रीय विवाद हैं देशों के बीच में तो उसे निपटाने के लिए मध्यस्थता की भूमिका निभाएगा। एक एग्जाम्पल मैं आप सभी को कहना चाहूँगा कि अभी जैसे रशिया और यूक्रेन का वॉर हुआ था तो उस बीच में भारत जो है वो मध्यस्थता, यानी दोनों देशों के बीच में युद्ध ना हो इसकी भूमिका निभाना, मध्यस्थता की भूमिका। जो अन्य सैनिक गुट है, जैसे आप सभी को पता है, उन सभी से अपने आप को अलग थलग रखना, उपनिवेशवाद का विरोध करना। अगला है साम्राज्यवादी विचारधारा का विरोध करना और उन सभी देशों की सहायता करना करेगा जो जातिवाद, नस्लवाद और उपनिवेशवाद, साम्राज्यवाद से पीड़ित है। यानी ऐसे देश जहाँ पर कुछ कॉमन प्रॉब्लम्स है, जैसे जातीयता होती है, नस्लवाद का भेदभाव है, तो वहाँ पर जितने इन, जितना इंडिया हेल्प कर सकता है उतना हेल्प करेगा और अपने हितों के लिए अंतर्राष्ट्रीय जगत में जानबूझकर ऐसा कोई कार्य नहीं करेगा जिससे पूरी दुनिया पर उसका गलत प्रभाव पड़े। आप सभी को ध्यान रखना है, हम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ऐसा कोई कार्य नहीं करेंगे जिसकी वजह से हमें तो फायदा हो लेकिन अन्य देशों को नुकसान हो, ऐसा कोई कार्य नहीं करना। अब बात करेंगे अपने सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की कि भाई भारत के विदेश नीति। अब आपसे कोई पूछेगा भारत की विदेश नीति क्या है, आई होप आप आंसर दे पाएंगे। और भारत की विदेश नीति के निर्धारक तत्व पूछे गए आपसे, तो इसके अंदर आप सभी को ध्यान रखना है कि भारत की जो विदेश नीति के निर्धारक तत्व है इसमें सबसे पहला पॉइंट आप सभी के लिए यहाँ पर आप लोगों को याद रखना है, दो बातें हैं भारत की विदेश नीति या किसी भी देश की विदेश नीति को निर्धारण करने में। सबसे पहला उसका आंतरिक कारण या घरेलू कारण, जिसे हम राष्ट्रीय कारण भी कहते हैं, और दूसरा आप सभी को ध्यान रखना है बाह्य कारण, जिसे हम अंतर्राष्ट्रीय कारण भी कहते हैं। सबसे पहले फ़र्स्ट पॉइंट के बारे में बात करेंगे, इसके बारे में। तो यहाँ पर बताया गया है कि भाई भारत जो है अपनी विदेश नीति निर्धारण करते समय कुछ आंतरिक परिस्थितियाँ हमारे देश के अंदर है, उसका ज़रूर ध्यान रखिएगा। जैसे सबसे पहले भारत अपनी भौगोलिक स्थिति, किसी भी देश से रिलेशन बनाएगा तो अपनी पहली ज्योग्राफिकल नॉलेज देखें भारत। तो भारत, जैसे भारत बाकी देशों के साथ क्या कर सकता है, अपनी सीमाओं के लिए उसको इतना ज़्यादा थ्रेट नहीं है, दिक्कत नहीं है, डर नहीं है। लेकिन भारत के कई पड़ोसी देश ऐसे हैं जिनसे भारत की सीमा ज़ाहिर क्या कहते हैं, टच होती है, जैसे चीन हैगा, पाकिस्तान है। ये दो देश तो ऐसे हैं जिनसे हमारे आए दिन कोई ना कोई भौगोलिक विवाद रहते हैं। उत्तर, अगर हम फॉर एग्जांपल और देखें, उत्तर पूर्व में बांग्लादेश, म्यांमार, पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, ऐसे बहुत सारे देश हैं जिनसे हमारी सीमा डायरेक्टली टच होती है और इन देशों से हमारे काफ़ी ज़्यादा कन्फ्लिक्ट चलते हैं, विवाद चलते हैं। तो इन देशों से सुरक्षा भारत जो है वो नज़रअंदाज नहीं कर सकता। इसीलिए भारत, बांग्लादेश, म्यांमार और दक्षिण में श्रीलंका, इंडोनेशिया, इस, इन सभी देशों में संस्कृति आज भी ज़िंदा है। भारत की संस्कृति, भारत का जो कल्चर है, इन देशों में है। तो भारत क्या नहीं कर सकता, इन देशों को भी इग्नोर नहीं कर सकता। भारत के लिए ये अपने परिवार की तरह है। तो भारत इन देशों से भी बिल्कुल बुरे संबंध नहीं रख सकता, क्योंकि वहाँ पर हमारी संस्कृति आज भी मौजूद है। पंडित जवाहरलाल नेहरू जी जो भारत के प्रधानमंत्री थे, उन्होंने क्या कहा था कि भारत, अगर आप भारत के मैप को देखोगे तो कहेगा, आप देखोगे कि भारत एक ऐसी भूमि है जो क्या करता है, दक्षिण एशिया में, दक्षिण एशिया में एक तो इधर आसियान रीजन है, आसियान की कंट्रीज़ है, एक तो इनको भारत जोड़ने का कार्य करता है। दूसरी चीज़ जो पूर्व के जो देश हैंगे एशिया के पूर्व की तरफ़, जो कि आप सभी को ध्यान रखना है इस्लामिक कंट्री है, उन सभी को जोड़ने का कार्य करता है, आप सभी को ध्यान रखना है। तो इसके अलावा भारत उत्तर में भारत के हिमालय पर्वतमाला है, दक्षिण में हिंद महासागर है, उत्तर में हिमालय पर्वत है, और पूर्व में अगर हम बात करते हैं तो बंगाल की खाड़ी, पश्चिम में बात करें तो अरब सागर है। ये भारत की ज्योग्राफिकल नॉलेज है। भारत के लिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि भारत तीन ओर से समुद्र से घिरा हुआ है, इधर अरब सागर, इधर बंगाल, इधर बंगाल की खाड़ी और इधर हिंद महासागर। तो तीन तरफ़ से भारत के लिए फ़ायदा है कि भारत तीनों तरफ़ से क्या कर सकता है, ट्रेड कर सकता है, विभिन्न देशों से ट्रेड कर सकता है। तो ये इंडिया के लिए इंपॉर्टेंट है कि अपने इन सभी रास्तों का वो अच्छे तरीके से उपयोग करे। साथ ही दूसरे विश्व युद्ध के बाद में संसार जो है दो गुटों में बट गया था, जिसमें से एक की अगुवाई अमेरिका ने करी थी, दूसरी की अगुवाई सोवियत संघ ने करी थी। तो ऐसे समय में भी भारत ने जो है दुनिया को एक तीसरा ऑप्शन दिया था, जिसे हम नेम या गुटनिरपेक्ष आंदोलन कहते हैं, जिसके बारे में हम आगे चर्चा करेंगे। दूसरा पॉइंट आप सभी का राजनीतिक कारण। तो भाई बड़े और ताकतवर देशों में भाई ये होता है कि वो छोटे देशों का बिल्कुल भी सम्मान नहीं करते, लेकिन छोटे देश हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर फॉर एग्जाम्पल बड़ी महाशक्तियाँ अगर छोटे देशों पर अपना हमेशा दबदबा रखेगी, चौधरी बन के रहेगी, अपना दबदबा रखेगी, तो छोटे देश कभी उनका, छोटे देश भी सम्मान नहीं करेंगे और छोटे देशों का वो अमेरिका जैसे देश क्या करेंगे, शोषण करेंगे। इसीलिए भारत का कहना है कि भाई एशिया जो कि भाई कभी प्रगति का मार्ग माना जाता था, यानी एशिया में जैसे जापान हो गया, चीन हो गया, भारत हो गया, ये पूरी दुनिया में पॉपुलर थे एंशियंट टाइम पे और मेडवल टाइम पे भी। और यूरोप के साम्राज्यवादी देशों ने धीरे धीरे इनको गुलाम बना लिया, लेकिन भारत, श्रीलंका, म्यांमार इन देशों पर अपनी आज़ादी के साथ में एक नया युग की शुरुआत हुआ है। और यहाँ पर विश्व में ये सभी देश अपनी विदेश नीति का संचालन करने के लिए लगातार क्या कर रहे हैं, संघर्ष कर रहे हैं। तो यहाँ पर इंडिया के लिए इंपॉर्टेंट है कि ऐसे देशों के साथ में अपने संबंध बिल्कुल अच्छे बना के रखें जो रिसेंटली भारत के साथ ही आज़ाद हुए हैं। थर्ड पॉइंट है आर्थिक कारण। इंडिया के अंदर एक इकोनॉमिक फैक्टर भी है जो आप सभी को ध्यान रखना है कि भारत की विदेश नीति को प्रभावित करता है। भारत के अंदर ऐसा है कि भारत बहुत ज़्यादा संसाधनों वाला देश है, आपने देखा होगा पूरी विश्व में अगर हम देखें उत्पादन की दृष्टि से तो भारत का नौवां स्थान है। ये वैसे ओल्ड डाटा है, आप गूगल में चेक कर लोगे। भारत अमेरिका चीन के बाद में तकनीकी और श्रम शक्ति में अगर आप देखोगे तो लगभग तीसरे नंबर पे आता है। 200 वर्षों से अंग्रेजों ने शोषण किया भारत का, लेकिन फिर भी भारत आज भी जो है विश्व में अपनी एक अलग ही पहचान रखता है। क्यों? क्योंकि भारत के अंदर जो है सस्ते श्रमिक मिल जाते हैं। दूसरी बात, भारत के अंदर काफ़ी अच्छे अच्छे संसाधन पाए जाते हैं और भारत के अंदर ऐसे ऐसे युवा हैं जो तकनीकों का बहुत बेहतरीन उपयोग करते हैं और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बहुत ज़्यादा बड़ी बड़ी कंपनियों में भारत के जो लोग हैं वो कार्यरत हैं। तो यहाँ पर भारत की जो आर्थिक स्थिति के रूप में हम देखेंगे तो भाई भारत की आर्थिक स्थिति आज़ादी के टाइम तो बहुत ख़राब थी, लेकिन वर्तमान समय में भारत की स्थिति जो है सुधर रही है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अगर अमेरिका के अंदर बात करें तो बहुत सारी पंद्रह परसेंट आप लगभग देखोगे कंपनी के जो टॉप कंपनी है उनके जो सीईओ है वो भारतीय ही हैं। तो यहाँ पर हम ये भी देखते हैं कि भारत आधुनिक समय में काफ़ी तेज़ी के साथ क्या कर रहा है, ग्रो कर रहा है। तो भारत के लिए एक इकोनॉमिक फैक्टर की वजह से भारत अपनी विदेश नीति ऐसे देशों से संबंध बनाता है। इसके अलावा भारत जब आज़ाद हुआ तो भारत ने पहले रशिया से पंचवर्षीय योजना का मॉडल एक्सेप्ट किया। दूसरी बात, भारत ने क्या किया, मिश्रित अर्थव्यवस्था जो है अपनाई अपनी आज़ादी के लिए, अपने विकास के लिए। क्यों? क्योंकि मिश्रित अर्थव्यवस्था इसमें हमने देखा पूंजीवाद के भी गुण थे और इसके अंदर समाजवाद के भी गुण थे। तो भारत के लिए इंपॉर्टेंट हो गया था बिल्कुल कि भैया कि वो अमेरिका के जो फ़ायदे हैं या अमेरिका की जो अर्थव्यवस्था के लाभ है उसको भी नहीं छोड़ सकता और सोवियत संघ के लाभ को भी नहीं छोड़ सकता। इसलिए दोनों को मिक्स करके इसने एक नई अर्थव्यवस्था बनाई, इसे मिश्रित अर्थव्यवस्था बोलते हैं। और सोवियत संघ के विघटन के बाद में भारत ने अपना रुख जो है पूंजीवादी मॉडल की तरफ थोड़ा कर लिया है, क्योंकि भारत ने क्या किया, आर्थिक उदारीकरण की नीति अपना ली है। डब्ल्यू टी ओ, I am F और डब्ल्यू बी, इन सभी में भारत की जो सदस्यता है वो सुनिश्चित हो गई है। भारत सामरिक कारणों की वजह से भी भारत जो है वो एक शक्तिशाली देश माना भी जाता है और इसके अलावा भारत की विदेश नीति को ये भी प्रभावित करती है। एक एग्जाम्पल देंगे, जैसे चीन और पाकिस्तान दोनों परमाणु शक्ति संपन्न देश हैं और भारत के लिए ये बहुत ज़्यादा आवश्यक बन जाता है कि भारत भी लगातार अपनी सुरक्षा रणनीतियों को बनाए। इसीलिए भारत क्या करता है, भारत दूसरे देशों से लगातार अपने हथियारों को खरीद, हथियारों को खरीद रहा है। जैसे भारत जो है रूस, इजराइल, फ्रांस ऐसे कुछ खास दोस्त भारत के बन चुके हैं जो भारत को बहुत ज़्यादा हथियार जो है वो देते हैं। इसके अलावा 1965 में भारत और पाकिस्तान के बीच में जो युद्ध हुआ, उसके बाद में भारत ने जो है खुद बनाए हुए टैंकों का इस्तेमाल किया। तो भारत के लिए इंपॉर्टेंट बन गया है कि भारत अपनी सामरिक ताकत को ज़्यादा से ज़्यादा बनाए। इसके अलावा 1971 में रशिया से हमारा 20 वर्षीय मैत्री संधि हुई थी, जिसमें भारत ने रशिया से बहुत ज़्यादा हेल्प ली थी और भारत आज के समय में भी रशिया से काफ़ी ज़्यादा ऐतिहासिक हथियार, हथियारों अगर हम देखें तो हम खरीदता है। अगर भारत की संस्कृति की बात करें तो भारत ऐसे देशों से संबंध बिल्कुल भी नहीं बनाता जो भारत की संस्कृति को वायलेशन करे। जैसे फॉर एग्जांपल हम बात करें भारत में प्राचीन काल में ही अगर हम देखें तो भारत में वर्धमान महावीर, गौतम बुद्ध, नानक, कबीर, ऐसे गांधी, ऐसे विचारकों की छाप रही है और हम विश्व में धर्म और भाईचारे के साथ संदेश हमने दिया है। इसीलिए भारत कभी भी अपनी विदेश नीति में हिंसा या फिर ऐसे कोई भी तत्वों को शामिल नहीं करते जिससे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर संघर्ष को बढ़ावा मिले। हम हमेशा शांति, अहिंसा और प्रेम की भावना ही उत्पन्न करने की बात करते हैं। ये आपको याद रखना है। इसके बाद में अब आएगा वैचारिक आइडियोलॉजिकल रीजंस। इसके अंदर हम बात करेंगे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ऐसे बहुत सारे रीजन है जो भारत की विदेश नीति को प्रभावित करते हैं। जैसे भारत के अंदर कई सारे नेता हैं, उनकी थीसिस है, उनके सोच है। जैसे for example doctor B R Ambedkar ji है, तो उनका भारत की विदेश नीति में आज भी इंपॉर्टेंट रोल है। उनकी जो थीसिस है वो आज भी भारत की विदेश नीति के लिए एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। दूसरी बात करें पंडित जवाहरलाल नेहरू, जैसे उन्होंने, आप सभी जानते हैं कि 1936 में कांग्रेस के अधिवेशन में कहा था कि हम लोग आज़ाद हिंदुस्तान के लिए लड़ रहे हैं और हम उन दो, उन देशों के साथ में या उन लोगों के साथ में भी हैं जो फांसीवाद के खिलाफ है और साथ ही साथ में जो साम्राज्यवाद के खिलाफ है। हम ऐसे सभी देशों का सम्मान करते हैं जहाँ पर लोगों के अधिकारों को इनोग्रेट किया जाता है, लोगों के अधिकारों को बढ़ावा दिया जाता है। आप सभी को याद रखना है। तो भारत के अंदर क्या है, हम देखते हैं कि बहुत सारे वैचारिक रूप से देखे जाते हैं, जैसे कबीर के विचार हैं हमारे देश के अंदर, इसके अलावा नानक जी के विचार हैं। तो भारत हमेशा से सदा से ही सभी का सम्मान करने वाली विचारधाराओं में से एक रहा है। तो ये एक कुछ आंतरिक परिस्थितियाँ रही हमारे देश की। अब बाह्य परिस्थितियों की बात करेंगे तो बाह्य या अंतर्राष्ट्रीय परिषद, अंतर्राष्ट्रीय परिस्थितियाँ जो कौन कौन सी थी। तो जब भारत आज़ाद हुआ तो उस समय क्या चल रहा था, कोल्ड वॉर चल रहा था। तो भारत ने देखा कि भाई साम्यवादी जो गुट है इसकी अगुवाई कौन कर रहा है, सोवियत संघ। जो पूंजीवादी गुट है उसकी अगुवाई कौन कर रहा है, अमेरिका। लेकिन दोनों उस समय अर्थव्यवस्था अपने ऊपर बहुत ऊंचाई पे थी। भारत के लिए इंपॉर्टेंट था कि भारत अमेरिका से भी लाभ ले और सोवियत संघ से भी लाभ ले, इसलिए भारत ने दोनों में से किसी भी गुट में शामिल होने की घोषणा कर दी कि मना कर दी कि भाई हम किसी भी गुट में शामिल नहीं होंगे। भारत ने अपना तीसरा विकल्प जो है गुट निरपेक्षता को चुना। ना तो वो अमेरिका में शामिल हुआ और ना ही वो सोवियत संघ में शामिल हुआ। वो गुटनिरपेक्षता और अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देने में जहाँ पर भी अमेरिका और सोवियत संघ के बीच में तनाव बढ़ता तो ये हमेशा क्या करता, ये गुटनिरपेक्षता उनके बीच में मध्यस्थता करवाने की भूमिका निभाता था। आप सभी को याद रखना है। इसके अलावा क्योंकि अब जब सोवियत संघ का विघटन हो चुका है तो भारत का जो रुख है वो उस तरफ होता जा रहा है। इसके अलावा भारत के देशों के, भारत जो है अपने पड़ोसी देशों के साथ में मैत्रीपूर्ण संबंध व्यवहार चाहता है।
लेकिन हम देखें पाकिस्तान हो गया या फिर जो चीन है, वो कई बार ऐसी अपनी हरकतें करते हैं जिसकी वजह से भारत को उनके साथ संबंध काफ़ी ज़्यादा कन्फ्लिक्ट वाले हो जाते हैं, विवाद वाले हो जाते हैं और भारत को उनसे तनाव बढ़ाना पड़ता है। जैसे फॉर एग्जांपल भारत का अगर भूगोल देखें हम तो भाई व्यापारिक से भारत को फ़ायदा होता है क्योंकि तीन ओर से समुद्र है, इधर अरब सागर, इधर हिंद महासागर, इधर बंगाल की खाड़ी, तीनों तरफ से हम समुद्री व्यापार कर सकते हैं। तो भारत के पड़ोसी देशों के लिए भारत इंपॉर्टेंट बन जाता है। एक एग्जाम्पल देना चाहूँगा मैं नेपाल के लिए और भूटान के लिए। ये दोनों देश ऐसे हैं जिनकी किसी भी समुद्री सीमा से जो है सीमा इनसे नहीं मिलती, तो इसीलिए दोनों देशों के लिए इंपॉर्टेंट बन जाता है कि भारत से उनको अच्छे संबंध रखें ताकि भारत को भी फ़ायदा मिले। ये जब ट्रेड करें, व्यापार, समुद्री व्यापार करें, तो उसका कुछ परसेंट जो एक किराए के रूप में भारत को मिले, उसका फ़ायदा हो भारत के लिए। और इसके अलावा कई आप सभी को पता है, जैसे नेपाल हो गया, भूटान हो गया, चीन हो गया, या पूर्व में कई सारे देश हैं, इन सभी देशों के साथ में भारत ने अच्छे संबंध इसलिए बनाए ताकि भारत की अर्थव्यवस्था जो है वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ सके। हथियारों की होड़ का विरोध, भारत ने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हथियारों के होड़ का विरोध किया है, लेकिन जैसे जैसे देश हथियार बना रहे हैं, जैसे पाकिस्तान हथियार बना रहा है, चाइना हथियार बना रहा है। देखो 1998 में भारत ने परमाणु परीक्षण किया था, उसका एक रीज़न था। उसका रीज़न ये था कि भाई चाइना लगातार परमाणु परीक्षण कर रहा था और इसके बाद में पाकिस्तान ने भी परमाणु बना लिया था, तो भारत के लिए इंपॉर्टेंट हो गया था। भारत के ऊपर दबाव था कि कभी गलती से हमारे पास 1974 में जो हमने परमाणु परीक्षण किए थे, हमारे पास परमाणु था तो, लेकिन उस परमाणु की जो यूज़ की बात करें, रेंज की बात करें, इसके बारे में हमें ज़्यादा नॉलेज नहीं थी। और भारत के लिए इंपॉर्टेंट बन गया था कि भारत भी अपने परमाणु को दोबारा से टेस्ट करे, और इसीलिए भारत ने 1998 में परमाणु को टेस्ट भी किया था। और साथ ही साथ में एक बात भी कही थी कि भारत अपनी जो परमाणु है उसकी क्षमता को न्यूनतम रखेगा। भारत कभी भी परमाणु हथियार या जो भी भारत के पास, पास हथियार है वो किसी देश को डराने धमकाने के लिए नहीं, बल्कि भारत अपनी सुरक्षा के लिए करेगा। भारत उन, उन हथियारों का उपयोग तब तक नहीं करेगा जब तक भारत को ऐसा नहीं लगता कि भैया मुझे उस देश से खतरा है, इसी के लिए। विश्व शांति को बढ़ावा देने वाली बात करें तो विश्व शांति को बढ़ावा देने वाले फैक्टर्स भी यहाँ पर हमारे लिए बन जाते हैं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर। जैसे यूएनओ है जो है, यूएनओ की तरफ से जो भी नीतियाँ बनाई जाती है कि उन सभी का भारत जो है समर्थन करता है। क्यों? क्योंकि वो नीतियाँ ऐसी भी होनी चाहिए जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शांति सुरक्षा को बढ़ावा दे। इसके अलावा भारत का जो संविधान है, मैंने बताया था, उसका अनुच्छेद इक्यावन है, वो डायरेक्टली कहता है कि भाई भारत क्या करे, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देने में अपनी मुख्य भूमिका निभाए। इसमें भारत का बताया गया संविधान के अंदर ये उल्लेख भी किया गया है। तो ये वाला क्वेश्चन क्लियर हो गया आप, आई होप आप सभी को। इसके बाद में अब नेक्स्ट क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर यहाँ पर आ चुका है।
नेम। नेम मतलब होता है गुटनिरपेक्ष आंदोलन, जिसे बोलते हैं हम गुटनिरपेक्ष आंदोलन। पेपर में केवल नेम लिखा जाए तो आप कंफ्यूज नहीं आना, इसका मतलब है गुटनिरपेक्ष आंदोलन। सबसे पहले आपको ये बताना है और इसकी प्रासंगिकता बताना है। तो नेम से रिलेटेड हमने तीन क्वेश्चन आप लोगों के लिए बनाए और अगर आपको ये तीनों क्वेश्चन आते हैं तो आपको कुछ और करने की आवश्यकता ही नहीं है। सबसे पहले हम ये जानेंगे कि गुटनिरपेक्षता है क्या। आप सभी ने ये बात तो पढ़ ली कि जो गुटनिरपेक्षता है वो बेसिकली है क्या। भाई 1945 से, कब से? 1945 से 1945 से उन्नीस सौ इक्यानवे तक अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बहुत बार ऐसी परिस्थिति बनी जब युद्ध की परिस्थिति बनी और 1945 के बाद में यानी 1950 के दशक के आसपास लगभग अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कई सारे देश उभरे, आज़ाद हुए, उपनिवेशवाद की चंगुल से मुक्त हुए। तो उन देशों के लिए दो ऑप्शन थे, या तो वो यूएसए में शामिल हो जाए या फिर वो यूएसएसआर में शामिल हो जाए। लेकिन भारत जैसे देश जो है वो अपने संसाधनों का खुद उपयोग करना चाहते थे। वो नहीं चाहते थे कि अगर वो यूएसए में शामिल होते तो वो भारत के हथियारों का या भारत के जितने भी संसाधन उनका उपयोग करते। दूसरा यूएसएसआर के साथ शामिल होते तो यूएसएसआर भी ऐसे ही करता। तो भारत नहीं चाहता था किसी भी देश में शामिल हो, क्योंकि भारत अपनी संप्रभुता की रक्षा करना चाहता था। इसीलिए भारत ने क्या किया, ना तो यूएसए के साथ में शामिल हुआ भारत और ना ही भारत यूएसएसआर के साथ शामिल हुआ। भारत ने इसीलिए नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट यानी गुटनिरपेक्षता आंदोलन की शुरुआत करी, या कह सकते हो भारत उन देशों में से एक था जिसने क्या किया, गुटनिरपेक्ष आंदोलन की शुरुआत करी। आप सभी को सबसे पहले गुटनिरपेक्षता के बारे में बताएंगे। तो गुटनिरपेक्षता जिसने दूसरे विश्व युद्ध के बाद में विश्व की राजनीति में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई और दूसरे विश्व युद्ध के बाद में दोनों गुटों से अलग रहकर साथ ही साथ जो भी स्वतंत्र देश थे उन सभी के लिए एक तीसरा विकल्प दिया। और एशिया, अफ्रीका तथा लैटिन अमेरिका के कई देश ऐसे थे जो गुटनिरपेक्षता में शामिल हुए। जैसे गुटनिरपेक्षता का अर्थ क्या होता है, तो गुटनिरपेक्षता का अर्थ ध्यान रखना है। गुटनिरपेक्षता का अर्थ होता है कि भाई किसी भी गुट में शामिल या किसी भी खेमे में शामिल ना होना, उनके पक्ष या विपक्ष का आंसर उनके द्वारा लिए गए निर्णयों के आधार पर करना, यानी किसी भी गुट में शामिल ना होना, ये गुटनिरपेक्षता कहलाता है। किसी भी संगठन से दूरी या उसके संकीर्णता या उसके नज़दीक जाना, ये उनके गुणों के आधार पे होगा। यानी अमेरिका अगर अच्छा काम करेगा तो भारत उसकी तारीफ करेगा, अमेरिका अगर बुरा काम करेगा तो भारत उसकी क्या करेगा, आलोचना करेगा। अब इसका उत्पत्ति है, इसका विकास कैसे हुआ, तो दूसरे विश्व युद्ध के बाद में संसार जो है दो वर्गों में या दो गुटों में विभाजित हो गया था। एक ओर अमेरिका था, दूसरी ओर सोवियत संघ था। और शीत युद्ध के दौर में कई देश ऐसे थे जो एशिया में, अफ्रीका में न्यूली आज़ाद हुए थे और उन देशों के ऊपर दबाव डाला जा रहा था कि किसी न किसी गुट में वो शामिल हो जाए। लेकिन इन देशों ने क्या किया, किसी भी देश में शामिल ना होकर क्या किया, अपनी एक तीसरी राह बनाई जिसे इन्होंने गुटनिरपेक्ष कहा। इसमें इसकी गुटनिरपेक्षता की शुरुआत में पांच देशों ने मुख्य भूमिका निभाई थी। इस पांच देश में भारत के पंडित जवाहरलाल नेहरू, मिस्र के नासिर, यूगोस्लाविया के टीटो और इंडोनेशिया के क्वामे नक्रूमा, घाना के सुकर्णो। ये पांच देश आप सभी को नाम याद रखना है। पहली बात, पहला भारत है, दूसरा मिस्र है।
तीसरा यूगोस्लोवाकिया है, चौथे नंबर की बात करें तो इंडोनेशिया है और पाँचवें नंबर की बात करें तो गाना है। इन पाँच देशों ने क्या किया, एफ्रो एशियाई सम्मेलन या बाडुंग सम्मेलन क्या है 1955 में इन्होंने क्या किया, गुटनिरपेक्षता की नींव डाली। और इसके बाद में इसमें स्टार्टिंग में तो कम देश, तीन देश, तीन चार देश ही थे और इसे नाम बाडुंग सम्मेलन इसलिए कहा क्योंकि बाडुंग सम्मेलन में था और इसे एफ्रो एशियाई सम्मेलन इसलिए कहा गया क्योंकि इसमें ज़्यादातर एशिया और अफ्रीका के देश शामिल थे और ये एशिया और अफ्रीका के देशों को एकता के भाव में बांधने के लिए ये क्या किया गया था, सम्मेलन करवाया गया था। और इसके साथ ही आगे चलकर 1961 में बेलग्रेड सम्मेलन हुआ। ये गुटनिरपेक्षता का पहला शिखर सम्मेलन था। उस समय तक लगभग 25 सदस्य बन गए थे और अब तक वर्तमान समय में 15 से ज़्यादा सम्मेलन हो चुके हैं। आप ये डाटा गूगल से देखकर आगे का लिख लेंगे, याद रखना आप सभी को। इसके बाद में गुटनिरपेक्षता के प्रमुख सिद्धांत कौन कौन से हैं, क्योंकि शॉर्ट नोट में आपके आ जाए तो आपको ये सारे सिद्धांत लिखने हैं। सबसे पहली बात तो भारत की जैसे विदेश नीति के सिद्धांत है वैसे इसके हैं सेम, तो ये साम्राज्यवाद और उपनिवेशवाद का अंत करना, विरोध करना। दूसरा, नस्लीय भेदभाव और रंग भेदभाव की जो नीति है उसका विरोध करना। तीसरी बात, हथियारों की जो होड़ है उस पर कम करना, खासतौर पर परमाणु हथियार। अब कहोगे भारत के पास तो खुद ही परमाणु हथियार है, लेकिन उस समय नहीं था ना, जब ये बनाया गया था तो उस समय की बात चल रही थी। और इसके बाद में मानवाधिकारों का सम्मान करना। नियो, नियो का मतलब है न्यू इंटरनेशनल इकोनॉमिक ऑर्डर, यानी नव अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था। नव अंतर्राष्ट्रीय आर्थिक व्यवस्था, ये अंतर्राष्ट्रीय जो आर्थिक मांग थी इनकी नीति की, पॉलिसी की, ये 1972 की तरफ की गई थी। और इस समय बेसिकली इनकी डिमांड ये थी कि जितने भी तकनीकें हैं विकसित देशों के पास में वो सस्ती सस्ती दामों पर किसको मुहैया कराई जाए, गरीब व पिछड़े देशों को भी मुहैया कराई जाए। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शांति और सुरक्षा बनाए रखना, संयुक्त राष्ट्र संघ के कार्यों को प्रभावी रूप से सहयोग प्रदान करना, पर्यावरण की जो रक्षा है उनके जीवों की रक्षा करना एक ये काम है, आतंकवाद जो है इस पर विरोध करना। तो ये कुछ आप सभी के लिए क्या है याद रखना है कि भाई इसके उद्देश्य थे। अब गुटनिरपेक्षता के आपसे कारण पूछ ले, गुटनिरपेक्षता किन कारणों से उदय हुआ, क्या रीजंस थे, तो कई सारे कारण थे। सबसे पहला रीजन था शीत युद्ध का होना। शीत युद्ध में आप सबको मैंने बताया कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो देश थे दो गुटों में विभाजित हो गए, एक तरफ अमेरिका, दूसरी तरफ सोवियत संघ, एक तरफ पूंजीवादी व्यवस्था, एक तरफ समाजवादी व्यवस्था। और देशों के बीच में दो ही ऑप्शन थे, या तो पूंजीवाद या समाजवाद। तो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर देशों के लिए शीत युद्ध की परिस्थिति ने गुटनिरपेक्षता को जन्म देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। दोनों तरफ जो भी देश दोनों में से किसी गुट में शामिल होते हैं उनके संसाधनों का वो खुद उपयोग नहीं कर पाते, और इस वजह से आप सभी को याद रखना है इन देशों ने क्या किया, शीत युद्ध अगर नहीं होता तो गुटनिरपेक्षता का उदय नहीं होता, क्योंकि डायरेक्टली भारत क्या करता, शीत युद्ध नहीं होता तो भारत कोई सी भी अर्थव्यवस्था जो भी उसको लगती वो अपनाता या और भी देश अपनाते। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर दो गुट बने हुए थे और ज़्यादातर देश क्यों शामिल हो रहे थे, कल को जैसे मैं समाजवादी देश हूँ, अगर मैं समाजवाद के साथ शामिल नहीं रहूँगा तो कल को अमेरिका क्या कर सकता है, हमारे देश में भाई ऐसे तनाव को उत्पन्न करवा सकता है जिससे हमारे देश के अंदर बहुत ज़्यादा विवाद हो जाएगा, आपस में लोग लड़ने लगेंगे। और ये चीज़ सोवियत संघ भी कर सकता था, जैसे अफगानिस्तान था, उसमें सोवियत संघ का हस्तक्षेप होता है, आपने देखा। इसके अलावा वियतनाम के अंदर देखा था आपने। तो यहाँ पर हमने देखा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अगर शीत युद्ध नहीं होता तो क्या नहीं होता, गुटनिरपेक्षता की स्थिति नहीं होती। दूसरी मनोवैज्ञानिक व्यवस्था, जो गरीब पिछड़े देश थे उन देशों के लिए ये बड़ी प्रॉब्लम थी कि भाई उनका आर्थिक विकास कैसे होगा। तो नौ स्वतंत्र देशों ने गुटनिरपेक्षता की नीति इसीलिए अपनाई ताकि वो उन सबकी स्थिति सबकी एक जैसी थी। काफ़ी वर्षों तक भाई अंग्रेज़ों ने उनके ऊपर राज किया था और बेसिकली वो यही चाहते थे कि भैया अब जो है हमें कुछ ऐसे देश मिल जाएं जो बिल्कुल हमारे जैसे ही हों, क्योंकि एक दर्द वाला व्यक्ति दूसरे दर्द की जैसे दर्द को समझता है, ठीक उसी प्रकार से एक गरीब देश दूसरे गरीब देश के क्या है दर्द को समझेगा, इसीलिए और साथ ही साथ में जो है गुटनिरपेक्षता की धारणा इसीलिए उत्पन्न हुई। सैनिक गुटों से अलग रहना, तो भाई सैनिक गुटों का मतलब है शीत युद्ध के काल में जैसे नाटो बना, आपको बताएं सीटो सेंटो, सीटो सेंटो, इसके बाद में सोवियत संघ ने वार्सा पैक्ट, ऐसे कई सारे संगठन बनाए गए थे शीत युद्ध के काल में। इन सभी सैनिक संगठनों से क्या चाहते थे, देश अलग लेना चाहते थे, क्योंकि अफ्रीका के कई देश स्वतंत्र हुए थे इस समय, नाइनटीन एशिया के भी हुए थे और सब के सब लगभग शोषित थे, गरीब थे, गरीबी से जूझ रहे थे। सभी देश चाहते थे कि भैया अगर वो किसी भी सैनिक गुट में शामिल होते तो फिर से उनके ऊपर क्या होता, युद्ध का खर्च उनको देना पड़ता, साथ ही साथ में आपको युद्ध के अंदर शामिल होना पड़ता, आपकी सेना जो है उनके हिसाब से काम करती। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को इसके अंदर देखना पड़ेगा। इसके बाद में नेक्स्ट पॉइंट है कि अपनी एक खास पहचान के लिए भी गुटनिरपेक्षता का उदय हुआ। जो नेहरू, ये भी कुछ लोग कहते हैं कि भैया गुटनिरपेक्षता अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आज भी जो है इसने क्या किया है, आज भी इसके देश गरीबी है। आज के समय में भी अगर दोस्तों के बीच में विवाद होता है, युद्ध होता है, तो ये रोकने में नाकामयाब होता है। जो इसकी आलोचना करते हैं उनका कहना है कि गुटनिरपेक्षता ऐसा कुछ नहीं है, इन देशों ने, गरीब देशों ने केवल अपना संगठन इसलिए बनाया ताकि ये अपनी खुद की एक खास अलग पहचान बना सके अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर। और ऐसा ही हुआ आज के समय में गुटनिरपेक्षता जो है वो बेसिकली कुछ नहीं करता, ऐसा देशों का कहना है। इसीलिए कई लोग चाहते हैं कि अपनी अलग विदेश नीति, भारत जैसे देश जो है स्वतंत्र विदेश नीति संचालन करना चाहते थे और अकेला कोई देश कर नहीं पाता, इसीलिए उन्होंने गुट बनाया ताकि ज़्यादातर देश रहेंगे तो कोई हमला भी नहीं करेगा। अगला आर्थिक कारण है क्योंकि इनकी इकोनॉमी काफ़ी ज़्यादा फॉल, काफ़ी ज़्यादा डाउन थी, तो अपनी खराब अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाने के लिए इन्होंने आपसी संबंध बनाए थे, क्योंकि किसी विकसित देश के साथ संबंध बनाते तो हमेशा विकसित देश से आयात ही करना पड़ता, कभी निर्यात नहीं कर सकते थे। परंतु इन देशों को एक फ़ायदा ये मिला, इन देशों को फ़ायदा ये मिला है कि जब ये आपस में क्या कर रहे हैं, ट्रेड कर रहे हैं, तो किसी देश में संसाधनों की कमी है, किसी देश के अंदर तकनीक है, तो वो एक दूसरे को एक दूसरे के से सहयोग कर सकते हैं। तो ये आपको याद रखना है। तो ये वाला क्वेश्चन भी आपके लिए क्लियर हो गया है।
अगला क्वेश्चन है, भारत की परमाणु नीति का वर्णन करें। तो भारत की परमाणु नीति में यहाँ पर बता दूँ, भारत ने अपना जो परमाणु परीक्षण है दो बार किया है, 1974 में मई का महीना है, और दूसरा परमाणु परीक्षण कब किया है तो ध्यान रखना है आपको 1998, ये भी मई का महीना था, और दोनों पोखरण में हुए हैं परीक्षण, ध्यान रखना है जैसलमेर के पास में पोखरण नाम की जगह है वहां पर। अब ये जो परमाणु हुए हैं परीक्षण, तो इसमें दो बातें सबसे इंपॉर्टेंट इंडिया की, आप कहीं भी देखोगे केवल दो बातें। भारत ने जो परमाणु बनाया है वो किसी को डराने धमकाने के लिए नहीं, बल्कि अपनी सुरक्षा के लिए, सबसे पहली बात। दूसरी बात, भारत जो है अपने परमाणु की जो क्षमता है वो न्यूनतम रखेगा और तब तक उसका उपयोग नहीं करेगा जब तक उस पर कोई देश उपयोग नहीं कर सकता, अपनी केवल सुरक्षा के लिए। तीसरी बात, भारत भी अपने परमाणु हथियार खत्म करने के लिए बिल्कुल राजी है अगर विश्व के सभी देश अपने परमाणु हथियार खत्म करने की बात करते हैं तो भारत भी अपना क्या कर सकता है, अपने परमाणु को खत्म कर सकता है। तो ये आप सभी को याद रखना है कि भारत ने अपनी परमाणु नीति के अंदर अंतर्गत ये बात कही है। ये वाला कॉन्सेप्ट भी आपको क्लियर हो चुका है। अब हम नेक्स्ट कॉन्सेप्ट के बारे में बात करेंगे, अगले क्वेश्चन के बारे में। अगला क्वेश्चन आप सभी के लिए क्या है, भारत एक उभरती हुई महाशक्ति, इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। ये लास्ट क्वेश्चन ये यहाँ पर मैंने आपके लिए बना रखा है संभावित महाशक्ति या उभरती हुई महाशक्ति, लेकिन आप सभी से अभी ना नेम की कुछ और क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं आपसे, जैसे गुटनिरपेक्षता यानी नेम की जो है आपसे कमजोरियां पूछी जा सकती है। तो नेम की क्या क्या कमजोरियां हैं एक बार इसको भी पढ़ लेते हैं, क्योंकि ये भी इंपॉर्टेंट है, शॉर्ट नोट में आपसे पूछा जा सकता है या लॉन्ग में भी पूछा जा सकता है। तो सबसे पहली बात तो नेम यानी इसकी बहुत सारी कमजोरी है, गुटनिरपेक्षता की बहुत सारी कमजोरी है। सबसे पहली बात तो पश्चिमी जो देश है उनकी आलोचना करनी है, और वो कहते हैं कि भाई गुटनिरपेक्षता कोई गुटनिरपेक्षता नहीं थी, ये एक अवसरवादी राजनीति थी, इन्होंने केवल अपनी एक खास पहचान के लिए अपने काम निकालने के लिए किया। गुटनिरपेक्षता के काल में इन सबको, अपनी शीत युद्ध के पूरे काल में इन सबको पता था कि इनका एक तो कोई फिक्स पैटर्न नहीं। पहले जब बने थे तो कहते थे कि भैया शीत युद्ध को ख़त्म करना है, शीत युद्ध को ख़त्म करना है, लेकिन कभी भी अमेरिका और सोवियत संघ के बीच में विवाद खूब ज़्यादा बढ़ जाता था तो वहाँ पर ये दोनों जगह पर गायब रहते थे। चाहे अफगानिस्तान के अंदर जब अफगानिस्तान के अंदर सोवियत संघ ने अपना हस्तक्षेप किया था या वियतनाम के अंदर किया था, तब भी, भी इनका जो जो था स्वर कुछ नहीं था, ये कुछ बोले ही नहीं उस समय, ये कुछ कर ही नहीं पाए, आप ये भी कह सकते हो। तो गुटनिरपेक्षता जो है वो ज़्यादातर पश्चिम के देश जो है इसकी क्या करते हैं, आलोचना करते हैं, दोनों ने आलोचना करी है। जैसे एक राइटर है जिसका नाम है डॉक्टर एम एस ने लिखा है गुटनिरपेक्षता एक अवसरवादी नीति थी, यानी अपनी अवसरवादी नीति, अपना काम निकालने की नीति। दूसरी बात सिद्धांत विहीन नीति, यानी इसका कोई निश्चित सिद्धांत नहीं था। आलोचकों का कहना है कि इसका मेन उद्देश्य ये था कि दूसरे विश्व युद्ध जो है उसके बाद में जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शीत युद्ध उत्पन्न हुआ है उस शीत युद्ध को खत्म करना। लेकिन आज के ज़माने में तो शीत युद्ध खत्म हो चुका है, तब भी इसको खत्म हो जाना चाहिए, परंतु ये आज भी खत्म नहीं होती। और ये आज भी इसके देश जो है वो बिल्कुल गरीब के गरीब ही है, ये गरीब के गरीब है। और दूसरी बात, ये बाह्य देशों के ऊपर आज भी सहायता के ऊपर निर्भर है। जैसे भारत ने कई बार शीत युद्ध के काल में रशिया से अपने अच्छे संबंध बनाए, क्योंकि रशिया जो था भारत की हेल्प कर रहा था, भारत की क्या कर रहा था, हेल्प कर रहा था। तो भारत जैसे देश क्या करते हैं, केवल ऐसे देशों से ही अपने अच्छे रिलेशन बना के रखते हैं जो उनकी हेल्प करते हैं। यूगोस्लोवाकिया जो था ये साम्यवादी देशों के अंदर, साम्यवादी गुट के अंदर शामिल था, लेकिन ये गुटनिरपेक्षता में भी था और कहता था हम गुटनिरपेक्ष हैं। तो यहाँ पर ये बाह्य शक्तियों के ऊपर निर्भर थे, इनके पास में ना तो आर्थिक रूप से मजबूत थे, आप सभी को ध्यान रखना है। इसकी आलोचना यहाँ पर बताई गई है और मैंने इसकी अलग से भी वीडियो बना रखी है, अगर आप लोगों ने नहीं देखी है तो आप देख सकते हैं। गुटनिरपेक्षता की नीति के अंदर किसी भी प्रकार के सुरक्षा के साधन नहीं थे। जैसे फॉर एग्जाम्पल कई बारी जैसे हम शीत युद्ध के काल में देखेंगे 1965 में भारत के ऊपर पाकिस्तान ने हमला किया, 1962 में भारत के ऊपर चाइना ने हमला किया, 1971 पे भारत और पाकिस्तान का वॉर हुआ। इन सभी वॉरों के अंदर भाई भारत जो है लगातार क्या कर रहा है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर खुद युद्ध कर रहा है, लेकिन अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्या कर रहा है कि भैया शांति रहो, शांति रखो, शांति रखो। तो भारत युद्ध तो कर ही रहा है ना, युद्ध तो हो ही रहा है भारत का, लेकिन यहाँ पर बहुत सारे देशों का कहना है कि आप एक तरफ तो खुद युद्ध कर रहे हो, चाहे गलती आपकी हो या ना हो, एक तरफ आप युद्ध कर रहे हो, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर आप शांति की बात करते हो, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर शांति। तो कई लोग कहते हैं गुटनिरपेक्षता की नीति जो थी संकुचित नीति थी, और बिल्कुल ये राष्ट्रीय हित तो इसमें देशों का था ही नहीं, ये केवल नेतागिरी करते थे। यानी फॉर एग्जाम्पल भारत जैसे देश में ऐसे नेहरू थे, इतनी गरीबी थी देश के अंदर, अपने देश की समस्या नहीं दिख रही थी, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर एक देश दूसरे पे हमला कर रहा है, वो इनको सोचना था। तो अपने देश की खुद नीति इनसे संभलती नहीं थी और दूसरे देशों में ये क्या करते थे, इंटरफेरेंस करने के लिए चले जाते थे। तो यहाँ पर अपने देश के अंदर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होने के बाद भी ये, ये इसलिए कहा गया है कि भाई ये नेतागिरी करते थे ये सारे के सारे। तो यहाँ पर कुछ पॉइंट्स आपको ध्यान रखना है। गुटनिरपेक्षता की जो नीति थी एक दिशाहीन नीति थी। दिशाहीन नीति का मतलब है कि भाई कई बारी इसके जो खुद सदस्य देश हैं ये तनाव को बढ़ावा देते हैं और कई बारी ये खुद ही ऐसे देशों के साथ शामिल हो जाते हैं जो इन पे प्रश्न चिन्ह लगा देता है कि ये गुटनिरपेक्ष है भी या नहीं है। अच्छा, तो ये क्वेश्चन भी आप सभी के लिए क्लियर हो गया। अब यहाँ पर नेम की आपसे पूछा जाएगा प्रासंगिकता बताओ, यानी गुटनिरपेक्षता की उपलब्धि आपसे पूछी जाएगी, या फिर गुटनिरपेक्षता ने रियलिटी में क्या किया है, क्यों क्यों गुटनिरपेक्षता का जो वजूद आज भी रहना चाहिए, तो इसकी कुछ उपलब्धि है। सबसे पहली बात तो दोनों देशों के बीच में जब भी विवाद उत्पन्न होता था तो ये क्या करती थी, दोनों देशों के बीचों के जो विवाद है उन सभी को ये सुलझाने का प्रयास करती थी। दोनों देशों के गुटों को क्या करती थी, ये विवादों को सुलझाने का प्रयास करती थी। आप सभी को ध्यान रखना है। और साथ ही साथ में भाई ये इसकी जो विचारधारा थी गुटनिरपेक्षता की, इसने अपने आप को किसी पर्टिकुलर विचारधारा से जोड़ा नहीं। ध्यान रखना है आप सभी को, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर दोनों गुटों को, दोनों गुटों से ये दूर रही और दोनों गुटों के बीच में कई बार जैसे विवाद भी हुए तो वहाँ पर ये उन विवादों को सुलझाने में काफ़ी ज़्यादा इसकी मुख्य भूमिका भी रही थी। इसके अलावा विश्व की राजनीति में संघर्ष को इसने टाला, जैसे कोरिया वॉर के अंदर या और भी जो थे अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो शस्त्र युद्ध है उसको इसने क्या किया, जब भी हथियारों की होड़ होती थी तो ये हथियारों की होड़ पर रोक लगाने की बात करती थी। आप सभी को याद रखना है। इसके अलावा शीत युद्ध में देदांत की स्थिति लाना, ये भी एक इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देदांत का मतलब होता है तनाव को कम करना, तो तनाव को कम करने में भी इसकी मुख्य भूमिका थी, आप सभी को याद रखना है। और निशस्त्रीकरण ये वाला तो सेम ही पॉइंट है, तो आपको ये सारे के सारे पॉइंट इसके अंदर याद रखने हैं। ये वाला क्वेश्चन भी आपका क्लियर है। अब यहाँ पर आप सभी से पेपर में क्वेश्चन बनेगा, भारत एक संभावित उभरती हुई महाशक्ति कैसे है, तो अब इसके बारे में बात कर लेते हैं, फिर रिलेशंस वाले क्वेश्चन में आ जाएँगे। तो भारत एक उभरती हुई महाशक्ति कैसे है, इसके बारे में बात करते हैं। तो भारत एक उभरती हुई महाशक्ति है, इसके लिए कई सारे कारण बताए जाते हैं और आपके पेपर में पूछा भी जा सकता है। जैसे एक राइटर का नाम याद रखना है, रोजर्स बिटन, इन्होंने अपना एक लेख है, इसमें इन्होंने लिखा है कि भूल जाओ उस भारत को जिसे हम कभी जानते थे, अब वो खत्म हो गया, अब आज हमारे सामने जो भारत खड़ा है वो क्या है, वो बिल्कुल दृढ़ता से भरपूर है, आत्मनिर्भर है। और भारत जो है विश्व के उन सभी देश जो तमाम ताकतवर देश है, हर एक देश भारत से क्या करना चाहते हैं, रिलेशन बनाना चाहते हैं। इसके कई कारण हैं। भारत के अंदर सस्ते श्रम है, एक तो ये रीज़न है। दूसरी बात, भारत के अंदर प्राकृतिक संसाधन है ज़्यादा, एक ये रीज़न है। और भारत के अंदर बड़े बड़े बाजार है, एक ये रीज़न है। और भारत की जो जनता है वो बहुत ज़्यादा मूर्ख है, जिससे आसानी से पागल भी बनाया जा सकता है, एक ये भी कारण है। यहाँ पर फॉर एग्जाम्पल के तौर पे भारत बहुत सारे रीजन्स है, ये आपको पता ही होगा। नेक्स्ट पॉइंट आप सभी के लिए यहाँ पर है कि भारत एक संभावित महाशक्ति बनने के पक्ष में क्या क्या तर्क है। तो यहाँ पर तर्क बताएंगे। सबसे पहले भौगोलिक स्थिति। भारत की भौगोलिक स्थिति ऐसी है जो भारत को विश्व में एक क्या बनाती है, ताकतवर देश बनाती है। जैसे जैसे यहाँ पर देखोगे भारत विश्व का सातवां बड़ा देश है, आप सभी को पता होना चाहिए, सातवें नंबर पे आता है। सबसे फर्स्ट नंबर पे बात करें वर्ल्ड में तो रशिया है, है ना। फिर इस तरीके से और और देश भी हैंगे इस तरीके से। तो भारत कितने नंबर पे? सातवें नंबर पे। भारत की जब हम भौगोलिक स्थिति देखते हैं तो देखते हैं हिमालय पर्वत है, दक्षिण में हिंद महासागर है, पश्चिम की बात करें तो पश्चिम में अरब सागर है, अरब सागर है। पूर्व में बात करें तो बंगाल की खाड़ी है। और भारत की जो प्राकृतिक सीमा है, ये प्राकृतिक सीमा भारत को तीन ओर से समुद्र से घेरती है। तीन ओर से क्या करती है, समुद्र से घेरती है। इसका एक लाभ ये हमें देखने को मिलता है। इसके अलावा पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने कहा था कि भारत जो है एक भूसेतु का कार्य करता है, जो आसियान यानी पूर्व के जो देश हैंगे इनको पश्चिम के देशों से जोड़ने का काम करता है। भारत बीच में, भारत बीच में जो ये काम करता है, तो आप सभी को ये भी याद रखना है। इसके अलावा भारत जो है अपने अंतर्राष्ट्रीय व्यापार को बढ़ावा देने में इसको काफ़ी सहायता मिलती है। इसके अलावा जनसंख्या फैक्टर बात करें तो भारत की जनसंख्या वर्ल्ड में अब तो भाई सबसे ज़्यादा हो चुकी है। 2011 की जनगणना के अनुसार जो है 121 करोड़ थी, लेकिन अब आपको पता है कि लगभग 2023 का जो आंकड़ा है इसे इसमें 1.43 करोड़ है लगभग, है ना, इतना लगभग लगभग भारत की जनसंख्या बन चुकी है। और ये चाइना को कम्पीट करके विश्व में नंबर एक बन चु-, बन चुकी है। भारत की जनसंख्या का जो 18% आबादी है वो विश्व में सबसे घनी आबादी वाला देश है भारत। और पूरे वर्ल्ड में अगर 100 लोग रहते हैं तो उसमें से लगभग 20 से प्लस लोग जो है वो कहाँ पर केवल भारत के अंदर ही रहते हैं।
इसके बाद में भारत की जो ज़्यादातर युवा आबादी है, इसके बारे में याद रखना है, सिक्सटी परसेंट युवा आबादी भारत की ऐसी है जो जिनकी एज जो है थर्टी के करीब में है और भारत में श्रम शक्ति को ये मजबूती प्रदान करती है। इसके अलावा नेक्स्ट पॉइंट आप सभी का बन जाता है जिसके अंदर है कि अंग्रेजों की, अंग्रेजी की भाषा। भारत के अंदर अमेरिका के बाद में दुनिया में सेकंड नंबर पे अंग्रेजी भाषा बोली जाती है, अंग्रेजी भाषा बोली जाती है। और इसके अलावा भारत जो है पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा, सबसे ज़्यादा क्या है भाई, भारत विश्व में पढ़े लिखे लोग अगर हम देखें एग्जाम्पल के तौर पे, क्योंकि जनसंख्या ज़्यादा है तो विश्व में सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे लोग, अगर हम इसका परसेंटेज देखें तो परसेंटेज आपको कम मिलेगा टोटल पॉपुलेशन से, लेकिन पढ़े लिखे ज़्यादा है। भारत के डॉक्टर, इंजीनियर या फिर जो वैज्ञानिक है, ये विश्व के अनेक अलग-अलग स्थानों पर जो है वो कार्य कर रहे हैं। इसके अलावा भारत जो है पूरे विश्व में एक उन देशों में से एक है जो लगातार अपनी मार्केट्स के लिए पूरे देशों को लुभावना अवसर दे रहा है। इसके अलावा आर्थिक क्रियाकलाप की बात करें तो भारत की अर्थव्यवस्था चीन, जापान और जापान को तो अब खैर कम्पीट कर दिया हमने, चौथे नंबर पे नहीं तीसरे नंबर पे अब हम आ चुके हैं और विश्व के शक्तिशाली अर्थव्यवस्थाओं में से एक ये है। इसके अलावा भारत की उत्पादन अगर हम देखें तो भाई 2007 में आईएमएफ की रिपोर्ट के अनुसार भाई तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था के रूप में भारत उभर चुका था। राजनीतिक कारण की बात करें तो भारत जो यूएनओ के अंदर सुरक्षा परिषद की जो स्थायी सदस्य है उसके लिए प्रबल दावेदार माना जाता है, क्लास ट्वेल्थ में आपने पढ़ा होगा। इसके अलावा जो है यूएनओ की जो अस्थायी सदस्य है उसमें भी भारत कई बार सदस्य रह चुका है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कभी भी शांति, सुरक्षा या फिर इन सब की बात होती है तो उसमें इसकी एक महत्वपूर्ण भूमिका नहीं होती है, आप सभी को ये भी याद रखना है। इसके अलावा सुरक्षा परिषद वाला कॉन्सेप्ट क्लियर है। सैनिक कारण की बात करें तो भारत की विश्व में जो है सेना जो है दूसरे नंबर पे आती है। इसके अलावा भारत सेना अमेरिका, चीन के बाद में इतनी बड़ी सेना है, दस लाख हमारे पास में अर्धसैनिक बल है। दो प्रकार से हमने अपनी सेनाओं को डिवाइड कर रखा है, ये भी याद रखना है। और इसके अंदर एक सिनेमा और सांस्कृतिक भी डाल सकते हो और इसके अंदर आप इसरो वाला पॉइंट भी डाल सकते हो कि भाई भारत का जो इसरो है ये काफ़ी तेज़ी से डेवलप कर रहा है, जैसे मिशन मंगल वगैरह, या फिर इसके अलावा बहुत सारे ऐसे जो है सैटेलाइट्स जो विदेशी देश हैं वो भी हमसे सस्ते दामों पर लॉन्च करवाने की बात करते हैं और साथ ही साथ में काफ़ी तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। तो इन सभी पॉइंट्स की वजह से हम कह सकते हैं भारत एक उभरती हुई महाशक्ति के रूप में है।